हाय फ्रेंड्स, मैं सैयद हूँ। आज मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा कि मिक्स रेशियो जो होता है कंक्रीट का, उसे हम कैसे याद रखें। बहुत से इंजीनियरों को साइट पर बहुत दिक्कत आती है, कोई भी कंक्रीट का जो ग्रेड होता है उसका मिक्स रेशियो यदि अगर हम पूछते हैं तो उसे ठीक से बताने नहीं आता, या फिर आपको कोई इंटरव्यू में वगैरह पूछता है ये क्वेश्चन तो आपको थोड़ी सी दिक्कत आती है। तो आज के बाद से आपको इस चीज़ में दिक्कत कभी नहीं आएगी। हम आपको एक ऐसी टेक्निक बताएंगे, ऐसा एक ट्रिक बताएंगे कि आप बहुत ही आसान तरीके से इस जो रेशो को है, कंक्रीट के जो ग्रेड हैं उनके रेशो को आप बहुत ही सिंपल तरीके से याद रख सकते हो। चलिए तो मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा बेसिक में जाते हैं हम। ये एम क्या होता है? एम यानी कि मिक्स होता है, और ये जो फाइव है उसकी स्ट्रेंथ होती है कंक्रीट की। तो यदि अगर हम 28 डेज़ के बाद कंक्रीट का क्यूब चेक करते हैं कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ मशीन के मशीन के नीचे, तो उसकी जो स्ट्रेंथ है 28 डेज़ के अंदर 5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर इतनी स्ट्रेंथ उसकी अचीव होती है। तो आपको मैं दूसरी बात बताना चाहूँगा, जो हमारा ग्रेड होते हैं कंक्रीट के, उसमें सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट, ये तीन पार्ट होते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। ये जो है आप यहाँ पर M five, M seven point five, M ten, M fifteen और M20 और M25, ये जो है हमारे कंक्रीट के ग्रेड हैं। तो अब हमें क्या करना है, सीमेंट, सीमेंट जो होता है one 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 one, और यानी कि यदि अगर आप कोई भी कंक्रीट का ग्रेड लेते हो तो उसमें सीमेंट जो होता है एक हिस्सा सीमेंट होता है, और ठीक इसके नीचे से आपको क्या करना है, अब अब बारी आएगी सैंड की। तो देखिए ठीक से one, one point five, two, three, four, five, ये तो सिंपल है, आप बहुत ही बढ़िया तरीके से इसे, पहले तो आपको क्या करना है, one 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 ऐसा लिखना है। दूसरे, दूसरे जो सैंड होता है, सैंड का जो अपना नीचे से ठीक इसके अपोजिट डायरेक्शन से one, one point five, two, three, four, five. अब हमें क्या करना है, एग्रीगेट। एग्रीगेट तो आपको पता है जिसे हम खड़ी कहते हैं। तो इसे क्या करना है, आपको इंटू टू करना है। देखिए five into two ten, four into two eight, four, sorry three into two six, two into two four, one point five into two three, one into two, one into two two. तो आप ऐसे ट्रिक्स से बहुत ही बढ़िया तरीके से इस टेक्निक को आप याद कर लीजिए, मेरे इस वीडियो को पाउज करके देखिए, आप कभी भी प्रॉब्लम में नहीं आओगे। यदि अगर आप साइट पर विजिट करते हो, आपको कोई पूछता है M20 का रेशियो क्या है, तो आप अपने ट्रिक से तुरंत याद इसे बता सकते हो कि जैसे कि M20 का रेशियो क्या है, तो आप बता सकते हो उसे one S to one point five S to three. ये जो होता है इसका M20 का रेशियो होता है, आप देख सकते हो one S to one point five S to three. तो I hope कि मेरी इंफॉर्मेशन जो ये ट्रिक है आपके पसंद आई होगी आपको, और इसे याद कर लीजिए, मेरे इस वीडियो को पाउज करके फिर से देख लीजिए। तो इसी तरीके से मैं आपको आगे भी ढेर सारी इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा। जाने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.